आप किस तरह से स्पीड में आरे वाँ क्या स्टाइल है और इस तरह से बोटिंग करते हुए सारे मित्र घणा रहा और आप उठते हुए लहरों को देख सकते हैं और यह देखे आ गई क्या आनंद आ गया अरे वाँ बहुत सुंदर बहुत सुंदर और यह हमारे बट्टी सर के सौजण्य से यह चूर संभव हुआ है और इनको बहुत साधुवार और सारे मित्र नहीं खड़े हैं और यह देखे कमलेसर हैं यही जो है हीडेन रूप से जो है सबको समर्थन देते हैं सबको और जा मिलती है और फादर दूर खड़े हैं और यह बोट आ गई हां अनाज्टी यह बोटिं करके तो कैसा लगा अब अभी बोटिंग करके आई हैं आपको कैसा लग रहा है बहुत अब अच्छा मैसूस हो रहा है जब पानी के बीच में थी तब लहरी जब उपर नीचे हो रही थी तो बहुत मज़ा रहा था तो तो इन्ज़े कि आप मम्मी पपा यादा रहे थे नहीं प्लिकु नहीं अब मुझे तो कोई नहीं आदा रहा था मुझे बहुत मजा रहा था देखिए हम पुनह जो है यह कैसे जगह पे पहुँचे हैं जो बड़ी खुबसूरत लग रही है और यहां पत्थर से औरोध हुत्पन किया गया है और यह इस पार इंडिया और उस पार आप नेपाल देख रहे हैं और सुन्दर नाराणी नदी मा नाराणी मा सालिग्रामी यहां साक्षात उपस्थित हैं और इनका जल इतना स्वक्ष इतना नीला कि देखने के बाद जी कर रहा है कि हम इस नदी में तैरे नहाएं जल क्रेड़ा करें और उस पार सुन्दर पहाड़ियों का द्रिश और इधर वहां से लेके यहां तक एक अनन्द सीमा तक जीस की कोई सीमा ही नहीं है आनन्द स्वक्षार नीला जल और बहुत सुन्दर सा द्रिश बहुत अच्छा लग रहा है और हम यहां से चल रहे हैं अपना भी फोटो थोड़ा सा लेले एक मेमोरी हो जाएगा और यहां से अपस्वेडियां हमको उपर ले जा रही ह तो फिर हम यह अपनी वेडियो को यहां समाप कर रहे हैं फिर मिलेंगे नमस्कार देखिए कितना सुन्दर न जा रहा है अब बहुत ही खोपसूरत इधर हम भारत में हैं और जहां आप देख पा रहे हैं वो पूरा नेपाल है नेपाल की पहाड दिख रहे हैं और यह बाल इल्मी की नगर का हाट पॉइंट है यही पर जो है भीड जुटती है नए वर्ष के औसर पर और दूर आप पहाड़ों को देख रहे हैं और यह नीला स्वक्ष जल देखने के बाद मन को बड़ा अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही हम लोग घूमने के लिए निकले हैं और ज एक एक जगा तो सारी चीजों से आपको आउगत कराते रहेंगे और यहां देखिए मैं भी हूँ मैं घूमने में थोड़ा अच्छा लगता है मजा है और यहां देखेंगे आप सकी लोग है आप किस तरह से स्पीड में आरे वाह क्या स्टाइल है और इस तरह से बोटिंग करते हुए धार मित्र गणा रहा और आप उठते हुए लहरों को देख सकते हैं और यह देखिए आ गई आ वाह संपनोति सरके यह टूर संभव हुआ हैं और इनको बहुत साधुवार और सारे मित्र यहां खड़े हैं और यह देखिए कमलेश सर हैं यही जो है हिडेन रूप से जो है सब को समर्फन देते हैं सब को उर्जा मिलती है और फादर डूर खड़े हैं और यह बोट आ गई हां अनाज्टी यह बोटिंग करके तो कैसा लगा है आप अभी बोटिंग करके आए हैं आपको कैसा लग रहा है जब पानी के बीच में थी तब अब मम्मी पापा यादा रहे थे अब मुझे तो कोई नहीं आदा रहा था मुझे बहुत मज़ा रहा था चली बहुत बहुत हैंवाद हम लोग भी बोटिंग के लिए तयार जैए बाकरी ज्यादा मित्रगण है शारे लोग बैठके हैं बोट के अंदर और मानाराणी मैं हम लोग भी बोटिंग के लिए मिलकुल तयार हैं देखिए हम पुनह जो है यह कैसे जगह पे पहुंचे हैं जो बड़ी खुब्सूरत लग रही है और यहां पत्थर से और रोध हुत्पन किया गया है और यह इस पार इंडिया और उस पार आप नेपाल देख रहे हैं और सुंदर नाराणी नदी मा नाराणी मा सालिग्रामी यहां साक्षात उपस्थित हैं और इनका जल इतना स्वक्ष इतना नीला कि देखने के बाद जी कर रहा है कि हम इस नदी में तैरे नहाएं जल क्रेड़ा करें और उस पार सुंदर पहाड़ियों का द्रिश और इधर वहां से लेके यहां तक एक आनन्द सीमा तक जिसकी कोई सीमा ही नहीं है आनन्द स्वक्षार नीला जल और बहुत सुंदर सा द्रिश बहुत अच्छा लग रहा है और हम यहां से चल रहे हैं अपना भी फोटो थोड़ा सा ले ले एक मेमोरी हो जाएगा और यहां से अपस्वीरियां हमको उपर ले जा रही है तो फिर हम यह अपनी मेडियों को यहां कर रहे हैं फिर मिलेंगे नमस्कार देखिए कितना सुंदर न जा रहा है अब बहुत ही खोपसूरत इधर हम भारत में हैं और जहां आप देख पा रहे हैं वह पूरा नेपाल है नेपाल के पहाड़ दिख रहे हैं और यह बाल्मी की नगर का हाट पॉइंट है यही पर जो है भीड जुटती है नए वर्ष के उसर पर और दूर आप पहाड़ों को देख रहे हैं और यह नीला स्वक्ष जल देखने के बाद मन को बड़ा अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही हम लोग घूमने के लिए निकले हैं और जैसे जैसे हम लोग घूमेंगे आगे एक एक जगा तो सारी चीजों से आपको आउगत कराते रहेंगे और यहाँ देखिए मैं भी हूँ मैं घूमने में थोड़ा अच्छा लगता है और यहाँ देखेंगे आप सकी लोग है आप किस तरह से स्पीड में अरे वाँ क्या स्टाइल है और इस तरह से बोटिंग करते हुए सारे मित्र गणा रहा और आप उठते हुए लहरों को देख सकते हैं और यह देखिए आ गई क्या आनंद आ गया अरे वाँ बहुत सुंदर बहुत सुंदर और यह हमारे बट्टी सर के सौजर्ण्य से यह टूर संभव हुआ है और इनको बहुत साधुवाद और सारे मित्र यहां खड़े हैं और यह देखिए कमलेश सर हैं यही जो है हिडेन रूप से जो है सब को समर हुजा मिलती है और फादर दूर खड़े हैं और यह बोट आ गई हां अनाज्टी आजटी करके तो कैसा लगा कि आप अभी बोटिंग करके आई हैं आपको कैसा लग रहा है जब पानी के बीच में थी तब मम्मी पापा यादा रहे थे मुझे तो कोई नहीं आदा रहा था मुझे बहुत मज़ा रहा था चाली बहुत बहुत है हम लोग भी बोटिंग के लिए तैयार हैं मित्रगण है सारे लोग बैठ गए हैं बोट के अंदर और मानाराडी में हम लोग बोटिंग के लिए मिलकुल तैयार हैं देखिए हम पुरह जो है यह कैसे जगह पे पहुंचे हैं जो बड़ी खुबसूरत लग रही है और यहां पत्थर से औरोध हुत्पन किया गया है और यह इस पार इंडिया और उस पार आप नेपाल देख रहे हैं और सुन्दर नाराडी नदी मा नाराडी मा सालिग्रामी यहां साक्षात उपस्थित हैं और इनका जल इतना स्वक् जी कर रहा है कि हम इस नदी में तैरे नहाएं जल क्रेड़ा करें और उस पार सुन्दर पहाड़ियों का द्रिश और इधर वहां से लेके यहां तक एक आनंद सीमा तक जीस की कोई सीमा ही नहीं है आनंद स्वक्षार नीला जल और बहुत सुन्दर सा द्रिश बहुत अच्छा लग रहा है और हम यहां से चल रहे हैं अपना भी फोटो थोड़ा सा ले ले एक मेमोरी हो जाएगा और यहां से अपस्वेडियां हमको उपर ले जा रही ह है तो फिर हम यह अपनी वेडियो को यहां समाप कर रहे हैं फिर मिलेंगे नमस्कार देखिए कितना सुन्दर न जा रहा है अब बहुत ही खोपसूरत इधर हम भारत में हैं और चाहां आप देख पा रहे हैं वह पूरा नेपाल है नेपाल की पहाड़ दिख रहे हैं और य यह बालमी की नगर का हाट पॉइंट है यही पर जो है भीड जुटती है नए वर्ष के उसर पर और दूर आप पहाड़ों को देख रहे हैं और यह नीला स्वक्ष जल देखने के बाद मन को बड़ा अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही हम लोग गोमने के लिए निकले हैं और जैसे जैसे अब लोग गोमेंगे आगे एक एक जगा तो सारी चीजों से आपको आउगत कराते रहेंगे और यहां देखिए मैं भी हूं मैं घूमने में थोड़ा अच्छा लगता है मजाता है और यहां देखेंगे आप सकी लोग हैं